प्रम्जमानित मंचेवं प्यारे साथियों मैं दो घटनाओं के मर्जम से अपनी बात कहने की कोशिश करूँगा ये गुजरात के राज कोट में रहने वाली एक स्कूल अध्यापिका जैश्री बेन के जीवन की कहानी है दुनिया की हर मा की तरह उसमा ने भी बहुत से सपने देखे अपने इकलोते बेटे को खुब पढ़ाया लिखाया अच्छी तालीम दिलाई बेटा भी सपन हुआ प्रोफेसर बन गया डॉक्टर बहुशे शादी हो गई घर में पैसों की कोई कमी नहीं रही जीवन में सब कुछ ठीक ही चल रहा था लेकिन बुरे दुन कुछ ऐसे आये कि बूढ़ी मा को लकवा मार गया पैरा लिसी सो गया हाथ पैरों ने काम करना बंद कर दिया तो मा अब बिस्तर पर पड़ी रहने लगी एक रोज कुछ यूँ हुआ बिमारी के दिनों में की बेटे ने मा को सहारा देकर खड़ा किया मा बड़ी खुश हुई की मेरा बेटा मेरे बुढ़ापे की लाठी बन रहा है बेटा मा को पकड़ कर धीरे धीरे सीडियों के सहारे चट पर ले गया मा बड़ी खुश हुई की मेरा बेटा मुझे धूप दिखाने ले जा रहा है चट पर जाने के कुछ देर बाद बेटे ने अपनी मा को गोध में उठा लिया मा खुशिशे भाव विभोर हो गई कि मेरा बेटा जान गया है कि मुझे सीडियों से चड़ने उतरने में दिक्कत होती है मेरा बेटा मेरी कितनी फिकर करता है, मुझसे कितना प्यार करता है लेकिन उसके बाद उस बेटे ने जो किया हाथ उढ़ा कर दुआ कीजिए कि दुनिया का कोई भी इनसान वैसा न करी उस बेटे ने गोध में उठा कर अपनी मा को चार मंजिला मकान की छट से नीचे फैंक दिया बुढ़ी मा कुछ समझ बाती उससे पहले उसकी जिन्दगी खत्म हो गई चौथी मंजिल से नीचे गिरने में कितना वक्त लगता है तीन-चार सेटिन लगते होंगे लोगों को लगा की माँ छट से गिर गई होगी लेकिन पुलीस पड़ताल और सिशिटी वी फुटेज से तीन महीने बाद पता चला की मा मरी नहीं थी प्रोफेसर बेटे ने मारा था और पुलीस पूचतास में प्रोफेसर साहब ने कहा कि मैं मा की बिमारी से तंग आ गया था और इस आफ़त से पीछा चुडाना चाहता इल्म की तासीर जब गुरूर में बदली बुनियाद रिष्टों की महज दस्तूर में बदली और बुजर्गों को फकत आफ़त समझ बैठी ओलाद आदम की बड़े बेनूर बदली दो महीने की बिमारी से परिशान होकर प्रोफेसर साहब ने नो महीने तक पेट में रखने वाली मा को मार डाला ऐसा ही कुछ मुंबई की आसा सहनी के साथ हुआ उनके बेटे ने खूब अच्छी तानीम हासिल की अमेरिका लयाद प्रोफेसर बना लेकिन घर लौट कर नहीं आया पीछे बुढ़ी मा इंतजार करते करते एक रोज विष्टर पर सोते सोते ही मर गई और उसका जिस्म उसी विष्टर पर पड़ा-पड़ा कंकाल में बदलता रहा बेटे ने डेढ़ साल तक कोई खबर नहीं ली पर बाद में जब घर लौट कर देखा तो उस विष्टर पर उन दोनों के रिष्टों की तरह कोखला इक घरी ओंधों का धांचा पड़ा है ऐसा ही कुछ शूरत की चंपवेन के साथ हुआ ऐसा यह कुछ इलाहबाद के कमलन दुश्रिवास्टों के साथ हुआ ऐसा ही कुछ इसी शहर के प्रंपूरी में रहने वाले एक बुदुर्ग के साथ हुआ एक आद घटना हुई होती तो कहा जा सकता था कि उस मनुष्य की मनुफृती में कुछ फरक रहा होगा, कुछ विकार रहा होगा लेकिन ऐसी घटनाएं बहुत सामन्य हो चली है अख़वारों में रोज यही खबर है और इन घटनाओं में एक दुखद समानता यह है कि यह उन घरों में घटित हो रही है जिनमें बच्चों ने बहुत अच्छी तालीम हासिल की मुझे आज बोलने के लिए जो विशे दिया गया था वो यह था कि तालीम तो है लेकिन तहजीब कहीं खो गई है हारांकि पदपद पर इस बात की गवाही मिलती रहती है लेकिन यह घटनाएं इस बात को पूरी तरह से सिध्धतर देती है कि तालीम तो है लेकिन तहजीब कहीं खो गई है शिक्षा तो है लेकिन संसकार कहीं खो गई है सभ्धता कहीं खो गई है अब प्रश्न ये उस्ता है कि ऐसी घटनाएं हो क्यों रही है तहजीब घो क्यों रही है दरसल हम जिस तरह से अपने बच्चों को पालते हैं और उने सिर्फ तालीम देते हैं उससे बच्चे प्रोफेसर इंजिनियर या डाक्टर तो बन जाते हैं लेकिन इंसान नहीं बन प करता है माबाप करते हैं और अगर संसकार कहीं खो रहे हैं तो इसकी जिम्मेदारी उन्हीं की बनती है बच्चा संसकार कहां से सीखता है घर से ही तो सीखता है अब पहली बात तो ये कि बच्चों को घर में रखा ही नहीं जाता और यदि रख भी लिया जाता है तो स्कूल प्यार, सम्मान और संसकार खुजने लगते हैं और जब नहीं मिलते हैं तो परिशान होते हैं तारे जमीन पर फिल्म का वो द्रश्य याद कीजिए माबाप बच्चे को बोर्डिंग स्कूल में छोड़कर रवाना हो रहे हैं बच्चा पल्लू पकड़ कर रोता है कि भीड में यू न छोड़ो मुझे घर लट कर भी आना पाऊं मा क्या इतना बुरा हूं मैं मा क्या इतना बुरा मेरी मा माबाप फिर भी निश्टुर होकर चल देते हैं और जब बाद में बच्चा संवेदन हीन होने लगता है तो बहुत परिशान होते हैं मैं ऐसी अनेक यूगों को जानता हूं जिनकों उनके माबाप ने 7-8 साल की उम्र में घर से दूर अच्छी तालीव हासिल करने के लिए भेज दिया था हाला कि इस बात में कोई दोरा है नहीं कि वो अच्छा भविश्य बना लेंगे अच्छा करियर बना लेंगे लेकिन एक चीट जो मैं कई बार महसूस करता हूं वो ये है कि उनका अपने माबाप के साथ रिष्टा उतना मजबूत नहीं हो पाया है जितना सामानिता होना चाहिए और यदि उनमेंसे कोई 20-25 साल बाद अपने माबाप को घर से निकाल देता है या बृध्धा स्रम में छोड़ पर आ जाता है तो मुझे इस बात से कोई अच्रिज नहीं होगा करता था सो क्यों किया अब कर क्यों पच्चता है बोया पेड बगूल का तो आम कहां से खा है पहले जब प्यार बोया ही नहीं है सम्मान बोया ही नहीं है संसकार बोया ही नहीं है तो उसके मिलने की उमीद क्यों करे खेर मैंने काफी समय ले लिया है अंत मैं चलते चलते बस इतना कहना चाहूंगा कि जैश्री बेन तो चट से फेंके जाने के बाद नीचे गिरते वक्त कुछ सोच पाई थी या नहीं सोच पाई थी मुझे नहीं मादू लेकिन अगर आपके साथ ऐसा हुआ भगवान ना करे ऐसा हुआ तो आप ये जरूर सोचेंगे कि तालिम के साथ तहजीब भी देदी होती है तो इस तरह नहीं मरना परता और अगर आप इस पश्चाताप के साथ नहीं मरना चाहते हैं तो अपने आने वाली नसलों को, अपनी पीडियों को, अपनी उलादों को मशीन बनाने के बजाए, मनुश्य बनाने के शुरुआत कर दीए नहीं शब्दों के साथ में अपनी बनाने कर दीए